नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज यहाँ पर जो मैं पांच स्मॉल कैप स्टॉक्स की चर्चा करने वाला हूँ, वो मैं आपको एक चीज़ सबसे पहले क्लियर कर दूं कि ये जो पांच स्टॉक्स हैं वो मैंने चूज़ नहीं किए हैं। मैं मिंट में एक आर्टिकल पढ़ रहा था और वो आर्टिकल मुझे इतना ज़्यादा अच्छा लगा और वो तमाम जो पांच स्टॉक हैं वो स्मॉल कैप की बात कह रहे हैं, अलग-अलग सेक्टर से हैं और वाकई में 52 वीक लो के आसपास ट्रेड करें, क्योंकि जब वो आर्टिकल लिखा था वहाँ से कुछ ऊपर नीचे चीज़ें हो सकती हैं, बट जिस क्वालिटी के वो पांच स्टॉक हैं, जितना उनका पोटेंशियल है वो बहुत ज़्यादा फिनोमिनल है। डिस्क्लोजर के रूप में बता दूं, मेरी या मेरी फैमिली मेम्बर की इन तमाम पांचों स्मॉल कैप में कोई Investment नहीं है। दूसरी चीज़, कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जो मैंने नाम ही पहली बार सुने हैं, तो आपको शुरू में ही बता दूं, क्योंकि अभी देखिए एक चीज़ आपको समझनी पड़ेगी एज इन्वेस्टर, ये जो समय है ये मिड कैप और स्मॉल कैप में निवेश का नहीं है। निवेश का मैं बात कह रहा हूँ, आप ट्रेड करते हैं, स्विंग ट्रेड करते हैं, it's all up to you, but जिस प्रकार का रिस्क प्रोफाइल लगातार बढ़ता चला जा रहा है, मैं आपको बता दूं Investment के तौर पे मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं है। हाँ, म्यूचुअल फंड के अगर आप दौर पे देखेंगे या म्यूचुअल कुछ फंड हाउसेस के थ्रू बोलेंगे तो एस आई पी मेरी या मेरी फैमिली मेम्बर की आज भी जारी है और वो कभी बंद नहीं होने वाली, ठीक है, ताकि जो एक्यूमुलेशन है वो कभी बंद नहीं होना चाहिए और कंपाउंडिंग का जो बेनिफिट है उसमें कहीं भी रुकावट नहीं आनी चाहिए। लेकिन हाँ, ये जो समय है मिड और ख़ास करके स्मॉल कैप का, हमें बहुत ज़्यादा कॉशियस रहने की ज़रूरत है। और उसी प्रकार मैं बता दूं, यही समय होता है कि आपके पास स्टॉक्स की सूची होनी चाहिए, आपके पास बहुत ही अच्छे अच्छे स्टॉक्स की लिस्ट होनी चाहिए। और ये जो स्टॉक्स मैं आपके साथ चर्चा करने वाला हूँ वो नो डाउट मेरे पास अब वो मेरी वॉच लिस्ट में ऐड हो चुके हैं। सबसे अच्छी चीज़ डाइवर्सिफाइड आप कह सकते हैं सेक्टर है, पांच ही स्टॉक्स हैं, कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। तो ये पूरा जो आर्टिकल, जो पूरा वीडियो दोस्तों, उसमें जो डेटा मैंने यूज़ किया है वो मिंट को जाता है, ठीक है। उनकी मैंने प्रीमियम सब्सक्रिप्शन ले रखी है, तो उन्हीं के आर्टिकल से जो पांच स्टॉक है वो आपके सामने रखने वाला हूँ। तो यदि आप किसी भी इन स्टॉक्स में निवेशित हैं या आप कोई पांच ऐसे small cap stocks की खोज में हैं, तो ये वीडियो आपके बहुत काम आएगी। और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पहली बार आए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबाएं, वीडियो अच्छी लगती हो लाइक ज़रूर कीजिएगा। और एक चीज़ आपसे और बोलनी है दोस्तों, बहुत सारे जो आप कह सकते हैं चीज़ें होती हैं कि भाई आप इस, अ, स्टॉक का एनालिसिस कर दीजिए, उस स्टॉक का एनालिसिस कर दीजिए। मैं आपको बता दूं, कई बार ये होता है कि जो आप कह सकते हैं, अ, कमेंट्स हैं वो मैं नहीं देख पाता, बहुत ज़्यादा comment होते हैं। अगर आप जो ज्वाइन बटन में जो प्रायोरिटी पैनल ग्रुप है उसे ज्वाइन करते हैं, फीस मैंने बहुत ही कम इसीलिए रखी हुई है, तो वो हाईलाइट्स हो जाते हैं, वरना कुछ ऐसे स्टॉक्स की जब मैं comment पढ़ते हैं तो उन स्टॉक्स में वीडियो बनाता हूँ। जैसे बेस्ट एग्रो को लेकर के बहुत सारे comment आए थे तो मैंने बेस्ट एग्रो में वीडियो बना दिया, ठीक है। क्योंकि कई बार ऐसा होता है जो comment करते हैं व्यूअर्स को लगता है कि मैं वीडियो ही नहीं बना रहा हूँ। देखिए क्या है, अकेले अपन काम करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें खुद ही करनी पड़ती है, तो काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है। तो अब सीधा लेके चलता हूँ वीडियो के सेकेंड पार्ट की तरफ, जहाँ पर हम चर्चा करेंगे स्टॉक कौन से। सबसे पहला स्टॉक आपकी स्क्रीन में दिख ही रहा होगा, टीसीआई एक्सप्रेस, ठीक है। अब आप देखें जो ये कंपनी है ये डिस्ट्रीब्यूशन सर्विस ऑफर करती है तमाम थ्रू कह सकते हैं वेरियस मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट। कैसे? जो टीसीआई एक्सप्रेस है आप कह सकते हैं कैटर करती है diversified customer base including automotive, pharmaceutical, textile, engineering और टेलीकॉम इंडस्ट्री को, ठीक है। तो भाई ये डिस्ट्रीब्यूटिंग, डिस्ट्रीब्यूशन सर्विस में और बहुत ही डाइवर्सिफाइड इनका आप कह सकते हैं कस्टमर बेस है। अब आप देखें with hub and spoke infrastructure of 900 से ज़्यादा सेंटर अक्रॉस इंडिया हैं जो 95% पिन कोड्स को कवर करते हैं। इंडिया जैसे डाइवर्सिफाइड जगह पे 95 पिन कोड्स को कवर करना इट्स नॉट ईजी. और कंपनी ऑफर करती है सरफेस हो गया, डोमेस्टिक हो गया, इंटरनेशनल एयर हो गई और ई कॉमर्स एक्सप्रेस सर्विस, ठीक है। तो आप कह सकते हैं एक प्रकार से जो लॉजिस्टिक सर्विस है, और वो चाहे ज़मीन में हो, डोमेस्टिक हो, इंटरनेशनल एयर हो, ई कॉमर्स हो, उसे प्रोवाइड करती है। टीसीआई एक्सप्रेस का जो 52 वीक लो है वो 997 हिट हुआ था, कब? 14 मार्च 2024 को। तो कोई बहुत पहली बात नहीं है, मार्च की बात हो रही है। और वहां से लगभग 8-10 के ऊपर ये ट्रेड कर रहा है, तो स्टॉक कहीं बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं चला गया है। तो इससे एक चीज़ तो बता दूं, जो थाउजेंड रुपीज़ है एक बड़ा आप कह सकते हैं हो सकता है। नाउ क्यों आया था? क्योंकि भाई सब जो फाइनेंशियल रिजल्ट आया था ना, जो डिक्लाइन, जो गिरावट आई थी, वो जो उसका फाइनेंशियल रिजल्ट था उतना अच्छा नहीं था। और जो मार्च क्वार्टर रिजल्ट आया है उसमें 2.9% का ईयर ऑन ईयर डिक्लाइन देखने को मिल रहा है कंपनी के टोटल इनकम में to 3.2 million rupees, 3.2 billion rupees माफ कीजिएगा। जबकि जो प्रॉफिट है उसमें 17.8% की आपको गिरावट देखने को मिली है टू 315 मिलियन रुपीस, यानी साढ़े इकतीस करोड़ रुपए आप कह सकते हैं। क्यों? ड्यू टू 7% का आपको बढ़ोतरी देखने को मिलेगी सेलिंग, जनरल और एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस में, यानी खर्चों ने जो परेशानी है वो कंपनी की बढ़ाई हुई थी। इसके आगे अगर हम चलें, 1 मिनट आगे बढ़ते हैं हम यहाँ पे, तो देखिए जो एफ आई आई का स्टेक है दोस्तों कंपनी में गिरा है, जो पहले 2.9% था दिसंबर क्वार्टर में, वो घट करके मात्र 2.4 हो गया। तो कोई बहुत ज़्यादा गिरावट नहीं, लेकिन हाँ गिरावट आई है।
आगे अगर आप देखोगे जो टीसीआई एक्सप्रेस है वो प्रायोरिटाइज कर रही है, यानी उनका जो मेन फोकस है अब किस चीज़ में Investment के लिए है, टेक्नोलॉजी और ऑटोमेशन में, जो अपने ऑपरेशन को स्ट्रीमलाइन कर सके और अपने कस्टमर सर्विस की जो है उसको, जो कस्टमर की सर्विस है उसे बढ़ोतरी दे सके, उन्हें एक प्लेजेंट एक्सपीरियंस प्रोवाइड कर सकें और जो अपनी ब्रांच है उसे एक्सपैंड कर सकें ताकि जो कस्टमर की एक्सेसिबिलिटी है उसमें बढ़ोतरी हो। तो ये तो बात हो गई भाई सबसे पहले स्टॉक की, टीसीआई एक्सप्रेस की। Now let's talk about second stock, Goodyear India. अब ये क्या है भाई, अब नाम तो आपको पता है गुडईयर तो टायर की कंपनी दोस्तों। तो भाई ये मैन्युफैक्चर करती है और ट्रेड करती है किसको, टायर्स को और ट्यूब को, खास करके ऑटोमेटिव इंडस्ट्री में। और मेजर कंपनीज जैसे एस्कॉर्ट और महिंद्रा ट्रैक्टर हो गए, ये आप कह सकते हैं इन कंपनीज को ये देते हैं अपने टायर्स। शेयर आप देखेंगे गुडईयर के 52 वीक लो इन्होंने टच किया था ग्यारह सौ रुपये के आसपास का 28 मार्च को, और वहाँ से अप्रॉक्सीमेटली नाइन पॉइंट एट परसेंट के अबव तेजी दिखा चुके हैं। और जो रिसेंट डिक्लाइन आया था दोस्तों वो इसलिए आया था जो कमोडिटी प्राइसेस हैं, कि जैसे आप देखेंगे तो टायर बनाने के लिए क्या आता है, रबड़ और क्रूड ऑयल में जमी आई थी, लेकिन भाई अभी क्रूड ऑयल बहुत ज़्यादा सस्ता हुआ है, तो ये एक काफ़ी फैक्टर गुडईयर के लिए काम कर सकता है और जो इसेंशियल रॉ मटेरियल थे टायर प्रोडक्शन के लिए, ठीक है। और वन मिनट अगर हम और आगे जाएंगे, आप देखें कंपनी के जो क्वार्टर थ्री के नंबर्स थे दोस्तों वो काफ़ी हद तक वीक थे, खास करके कहाँ पे, फार्म सेगमेंट में। और देखिए हम सबको पता है चाहे एग्रोकेम हो चाहे एग्री बिजनेस हो, और ये कंपनी जो फार्मा को, फार्मर्स को, जो फार्म इंडस्ट्री उसके ऊपर फोकस है टायर, वहाँ पर परेशानियाँ चल रही हैं, ठीक है। और वही कारण है कि इनके रेवेन्यू और इनकी Profitability में इम्पैक्ट कर रहे थे। और जो एक्सपेक्टेशन दोस्तों further increase in raw material prices, ठीक है, ये एक हो सकती है। नाउ जो गुडईयर की क्वार्टर फोर की परफॉर्मेंस है, देखिए जब ये आप कह सकते हैं आर्टिकल आया था तब इनके क्वार्टर फोर के नंबर नहीं आए थे। अभी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये 25 तारीख है, तो उससे मुझे पता नहीं रिजल्ट आए हैं कि नहीं आए हैं, ठीक है। जो क्वार्टर फोर की परफॉर्मेंस है ये भी एडवर्सली अफेक्ट होती दिखाई देगी और जो डाउनवर्ड प्रेशर है वो और भी समय में आपको देखने को मिलेगा। यानी कि अगर क्वार्टर फोर के अच्छे ना अच्छे आते नंबर तो मार्केट के एक्सपेक्टेशन के विपरीत होंगे और स्टॉक में ऊपर जाने के चांसेस ज़्यादा होंगे, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे, तो देखिए अगर आप आगे देखोगे ना, गुडईयर कहाँ, इंडिया कहाँ फोकस कर रहा है दोस्तों, नए प्रोडक्ट लॉन्च में और लग्जरी और एसयूवी सेगमेंट के जो इंडियन पैसेंजर का की कार मार्केट है, क्योंकि आपको पता ही है ये कितना ज़्यादा एसयूवी बिक रही हैं और लग्जरी कारों की डिमांड कितनी बढ़ रही है, ठीक है। और aiming to capture a larger market share while maintaining leadership position the farm segment. Goodyear का जो मेन लीडरशिप सेगमेंट है वो फार्म सेगमेंट है। और देखिए जिस तरह से बात कही जा रही है मानसून अच्छा होगा तो गुड ईयर के लिए कि बहुत बहुत ज़्यादा पॉजिटिव चीज़ होगी। और इवन जो जून या सितंबर क्वार्टर है वहाँ पे काफ़ी पॉजिटिव सरप्राइज आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। अब आते हैं हमारे किसके तीसरे स्टॉक्स में। तीसरा स्टॉक क्या है भाई? ट्रांसपीक इंडस्ट्री। ये कौन सी कंपनी है भाई? ये केमिकल कंपनी है जो एक्सपोर्ट और मैन्युफैक्चरिंग काम आती है डिफरेंट रेंज ऑफ केमिकल्स। और ये किन किन सेक्टर्स को कैटर करती है दोस्तों? टेक्सटाइल, फार्मास्यूटिकल, एग्रोकेम और एडवांस पॉलीमर, ठीक है। इसके कहाँ कहाँ एप्लीकेशन है? ईवी, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल और डिफेंस में, क्योंकि इसकी जो एक्सपर्टीज है दोस्तों वो क्लोरिनेटेड केमिस्ट्री में है, ठीक है, जिसके कारण ईवी और आपके साथ डिफेंस में एक काफ़ी अच्छा नाम है। तो भाई साहब फिर कहाँ इसमें गिरावट हुई है? और स्टॉक को अगर आप देखेंगे तो ये 52 वीक लो टच किया है सोलह सौ पंद्रह रुपये की 20 नवंबर 2023 को। और वहाँ से आप देखेंगे 20 नवंबर बहुत पहले की बात थी, वहाँ से अगर आप देखेंगे तो पाँच छः सात महीने हो चुके हैं, स्टॉक मात्र आठ दशमलव नौ परसेंट की जंप दिखाया है दोस्तों। और ये डिक्लाइन क्यों हुई है दोस्तों? Back to back reduction in F I I stakes over the last two quarter. जिस तरह से एफ आई एस की बिकवाली हुई है इसमें एफ आई एस की होल्डिंग शायद ज़्यादा रही होगी, जिसके कारण आपको यहाँ गिरावट देखने को मिल रही है। और करेंटली मात्र पॉइंट वन परसेंट का कंपनी होल्ड करते हैं, एफ आई एस होल्ड करते हैं इसमें, जो पहले वन पॉइंट नाइन परसेंट थी सितंबर क्वार्टर में, ठीक है। तो इस प्रकार की चीज़ें हैं। वन मिनट। और अब आप देखें जो एडिशनली जो दिसंबर क्वार्टर था दोस्तों, कंपनी ने साढ़े चौबीस परसेंट की डिक्लाइन दिखाई थी किसमें, रेवेन्यू में टू वन पॉइंट फाइव बिलियन और जो रुपीस और जो नेट प्रॉफिट था उसमें तिरालीस परसेंट की गिरावट थी, एक सौ चालीस यानी चौदह करोड़ रुपए के आसपास की। आगे आप देखेंगे तो ट्रांसपीक है दोस्तों, वो लगातार बढ़ोतरी की बात कही जा रही है अपने ग्लोबल प्रेजेंस की, और बड़ा एक पार्टनरशिप बनाएगी नए नए क्लाइंट्स के, कहाँ पे, साउथ अमेरिका, यूरेशिया और जापान में, ठीक। तो यानी कंपनी ग्लोबल जाने की बात कर रही है। और देखिए सर्वाइवल के लिए नहीं करना पड़ेगा, जिस प्रकार की डोमेस्टिक डिमांड है और इंटरनेशनल प्रेशर है, आप सिर्फ डोमेस्टिक के ऊपर नहीं रह सकते हो। कंपनी आप कह सकते हैं कि नए प्रोडक्ट भी डेवलप कर रही है क्लोरीन में और नॉन क्लोरीन केमिस्ट्री में, और कैपेक्स लगभग तीस करोड़ रुपए का डाला जाएगा टू रिप्लेस किसको, जो ओल्ड प्लांट है, ओल्ड प्लांट को रिप्लेस करने के लिए, ताकि जो नए प्रोडक्ट हैं उनको अकोमोडेट, एकोमोडेट किया जाए। व्हाट्स द नेक्स्ट स्टॉक? अगला स्टॉक है साटिया इंडस्ट्रीज। साटिया इंडस्ट्रीज ये क्या करती है? देखिए ये लीडिंग वुड और agro based paper manufacturer India की, और ये दिस कंपनी क्या करती है, सप्लाई करती है paper directly to various state boards, और अकाउंटिंग और चालीस परसेंट का इनका जो बिजनेस वहीं से आता है, और दस से पंद्रह बारह परसेंट का ये मार्केट शेयर रखती हैं स्टेट ऑर्डर्स में। और भाई देखिए मैं तो आपको बता दूं, स्टेट ऑर्डर्स में इतना बड़ा एक्सपोजर होना ये अपने आप में इश्यूज का बात है। और जिस तरह से डिजिटाइजेशन, डिजिटाइजेशन चल रहा है, This going to be tough, ठीक है। लेकिन हाँ, तुरंत भाई कंपनी है, ये भी देख रही, समझ रही होंगी, इनका भी कोई स्टेप होगा। अब आप देखें जो सातिया है उसका 52 वीक्स ने टच किया था एक सौ चार रुपये का 13 मार्च 2024 को, बहुत पुरानी चीज़ नहीं है। और करेंटली आप देखोगे तो ये 10% वहाँ से अबाउट ट्रेड कर रही है और एफ आई आई का जो स्टेक है वो लगातार घटा है, यानी जो एफ आई एस की बिकवाली पिछले काफ़ी समय से हुई है वो सातिया इंडस्ट्री और उससे पहले जो हमने बात की कंपनी की उसको बहुत परेशान की है। और करेंटली ये 2.1% में है जो पहले 2.9% थी। क्वार्टर थ्री के नंबर काफ़ी ख़राब रहे, साढ़े ग्यारह परसेंट गिरावट देखने को मिली रेवेन्यू में two four point three billion rupees और नेट प्रॉफिट में 38.8% की आपको गिरावट देखने को मिली to three ninety six point four million, यानी लगभग 39 करोड़ रुपीस का। और ये भी एक नेगेटिव टोल दिखाया कंपनी के स्टॉक प्राइस में, ठीक है। अगर आगे जाते हैं देखेंगे looking ahead, Satia plans to modernise its existing plant, ठीक है, अपने एग्जिस्टिंग प्लांट को कंपनी मॉडर्नाइज होने की बात कह रही है। और इतना ही नहीं, जो मशीनरी है और जो नया सेटअप करने मिलेगा ताकि एक नई पेपर मशीन बनाई जाए, ये कंपनी प्रोडक्शन को, कैपेसिटी को डबल करने का पोटेंशियल रखेगा, ठीक है। अब ये तो होगी चार स्टॉक की। अब बात कर लेते हैं last but not the least Rajratan global wire, और इसके ऊपर हमने थोड़ी बहुत चर्चा पहले कर चुके हैं। आप देखें ये बीड वायर और स्टील वायर को बनाते हैं दोस्तों, जो ऑटोमोबाइल, एयरक्राफ्ट और अर्थ मूविंग इक्विपमेंट टायर के काम आता है, यानी बहुत प्रीमियम प्रोडक्ट है। कंपनी का जो ऑपरेशन है वो इंडिया और थाईलैंड में है और 50% इनका मार्केट शेयर दोस्तों इंडिया की जो इंडिया के जो bead wire segment, tyre tyre bead wire segment है उसमें, ठीक है, यानी एक बड़ी लीडरशिप पोजीशन में आपको राजरतन ग्लोबल वायर दिखेगा। आगे आप देखें राजरतन ग्लोबल वायर का 52 वीक लो टच हुआ था 579 रुपीज़ का 28 मार्च 2024 को, और वहाँ से भी कोई बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा है, मात्र 2.4% के ऊपर गया हुआ है वहाँ पे। और जो गिरावट देखने को मिली थी दोस्तों फाइनेंशियल 24 के रिजल्ट कारण, जो कि फ्लैट आए थे दोस्तों, वहाँ पे जो रेवेन्यू था वो 8.9 बिलियन रुपीज़ में रहा था, ठीक है, और जो नेट प्रॉफिट है वो लगभग 71 करोड़, करोड़ रुपीज़ में था, मिलियन है तो eighteen twenty eight point five percent, साढ़े अट्ठाईस परसेंट गिरावट ईयर ऑन ईयर बेसिस पे आपको यहाँ पे देखने को मिली थी, ठीक है। अब आप देखोगे तो म्यूचुअल फंड ने भी अपनी जो होल्डिंग है इसमें घटा ली थी टू सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट, जो पहले एट पॉइंट थ्री परसेंट थी। कंपनी का जो टारगेट है प्रोडक्शन का दोस्तों वो 1,25,000 टन है टू फाइनेंशियल ईयर 25। और जो नई फैसिलिटी है चेन्नई में दोस्तों, ये कहा जा रहा है एक गेम चेंजर साबित होगी, क्योंकि ये बहुत बड़ा सिग्निफिकेंटली कंट्रीब्यूट करेगी किस चीज़ में, सिग्निफिकेंटली कंट्रीब्यूट करेगी कंपनी के ओवरऑल प्रोडक्शन के इंक्रीज में दोस्तों, ठीक है। तो आप देखिएगा तो जो पांचों जो स्टॉक्स थे वो हमने चर्चा कर ली, तमाम जो आप कह सकते हैं जो एक बहुत ही क्विक एनालिसिस पांचों स्टॉक थी होनी थी हो गई, और जो स्टॉक फिफ्टी टू के अभी भी आसपास चल रहे हैं उसकी हम चर्चा कर ली। लेकिन मैं आपको फिर बता दूं, ये जो चीज़ें हैं ये सुनने में अच्छी हैं, स्मॉल कैप में बहुत सोच समझ के आएँ। कोई भी पोजीशन आप बनाएं स्मॉल कैप में इन स्तरों पे, प्लीज़ वित्तीय सलाहकार सलाह लें, अपनी वॉच लिस्ट तैयार करें, लेकिन कोई भी हड़बड़ी में कोई बहुत बड़ी खरीदारी करने से अभी बचें स्मॉल कैप में। हाँ, जैसा मैंने पहले कहा, म्यूचुअल फंड के थ्रू एसआईपी जारी की जा सकती है। तो ये ओवरऑल आप जो कह रहे हैं ये आर्टिकल मिंट के थ्रू मैंने दिखाया था। वीडियो अच्छी लगी हो, यहाँ का जो डेटा था मिंट आर्टिकल के थ्रू था, तो ये वीडियो अच्छी लगी हो इसी प्रकार के वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।